हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आज हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी, पौष्टिक और हेल्दी रेसिपी, जो कि बच्चे, बड़े, घर के जितने भी मेंबर्स हैं सब बहुत खुश होके खाएँगे। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, यदि आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को प्लीज़ प्लीज़ फुल वॉच ज़रूर किया कीजिए, इसकी बिल्कुल भी मत कीजिएगा। सबसे पहले हम एक बीट रूट ले लेंगे, अच्छे से साफ करके इसको टुकड़े में काट लेंगे और ऐसे ही जार में डाल देंगे और थोड़ी सी हम टुकड़ों में काट के अदरक भी डाल देंगे और एक कप के करीब बेसन डाल देंगे। सबको अच्छे से इसी जार में डालना है और ऊपर से लाल मिर्च का पाउडर भी डाल देना है और थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे और ऐसे ही पीस लेना है इसको मिक्सी में। देखिए जैसे हम पीसे हैं ना, ऐसे थोड़ा सा पानी डालना है, ज़्यादा पतला नहीं करना है इसको। इसको एक साइड में रख दिए हैं और इसी जार को हम धो के फिर से ले लिए हैं और इसमें धनिया पत्ती साफ करके काट के डाल दिए हैं और दो से तीन हरी मिर्च डाल देंगे। ज़्यादा तीखा खाना हो तो तीन चार डाल दीजिए आप और थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा भी डाल देंगे इसमें। और इसमें वही फिर बेसन जो उसमें डाले थे, इसमें भी हमें एक कप के करीब बेसन डाल देना है और थोड़ा सा पानी डाल देना है इसमें, आधा कप के करीब पानी डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। बीट रूट वाले में भी ज़्यादा नहीं डालना है और इसमें भी नहीं डालना है, इसको भी बारीक पीसना है, ज़्यादा दाना दाना नहीं रहना चाहिए। जितना हो सके पेस्ट आप उतना पीस लीजिए। इसको भी जो है ना फ्रेंड्स, हम एक कटोरी में निकाल लेंगे, एक किसी भी बाउल में निकाल लीजिए आप। और ये थोड़ा सा मेरा पतला हो गया था ग्रीन वाला जो पीसे थे, तो इसीलिए हम थोड़ा सा इसमें चावल का आटा मिला दिए हैं और इसको मिलाने से थोड़ा करारे भी बनेंगे ये। और बीट रूट वाले में हम कुछ नहीं डाले हैं, सिर्फ दोनों में नमक डालना है। उसमें नमक डाले थे, थोड़ा चावल का आटा डाले थे ग्रीन वाले में, और बीट रूट वाले में सिर्फ हमें नमक मिलाना है। और ऐसे ही पेस्ट आपको तैयार कर लेनी है, इससे ज़्यादा पतला नहीं करना है। मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब इधर हम पेस्ट को एक साइड में रख दिए हैं और इधर हम एक कलछी को गर्म होने के लिए रखे थे। तेल डाले हैं, थोड़ा सा हम जीरा डाल देंगे और आधा चम्मच के करीब हम सफ़ेद तिल डाल देंगे, इससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। इस रेसिपी का मेन हीरो यही है। और सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और एक पैन को हम गर्म होने के लिए रख दिए। हम तावे में इसको बना रहे हैं, आप चाहे तो इसको फ्राई पैन में भी बना सकती हैं। और ऐसे ही इसको हम उस तड़का लगाए हुए पेस्ट को इसमें डाल देंगे। आप चाहे तो घी लगाइए या तेल लगाइए, हम इसमें तेल लगा रहे हैं।
पहले गर्म होने के लिए हम इसको रखे थे, उसके बाद ये फैला देंगे। दोनों तरफ़ हम अच्छे से इसको ऐसे ही उलट पुलट के सेक लेंगे। देखिए ये कितने अच्छे से हमारा एकदम परफेक्ट बन के तैयार हुआ है, एक ही बार में, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। आप भी फ्रेंड्स इसको वीकेंड में ज़रूर बनाना और पूरा फैमिली आप ज़रूर इंजॉय करना। जब आप बना के खाएँगी ना तब लगेगा हाँ बहुत हेल्दी रेसिपी है ये। बच्चे तो ऐसे बीट रूट खाते नहीं है, ऐसे बना के दीजिए बहुत एकदम पसंद से खाएँगे। ऐसे ही करके एक एक हम सेक लेंगे। जितना भी आपको सेकना है मीडियम टू लो फ्लेम पे ही सेकना है, ज़्यादा तेज़ गैस नहीं करना है, नहीं तो ये अच्छा नहीं लगेगा, अंदर से कच्चा रह जाएगा। और इधर रेड वाला बन गया है हमारा। अब ग्रीन की तैयारी करते हैं, ग्रीन वाले बनाने की। इसमें हमको सिर्फ प्याज ही काटना है, इसमें हमें तड़का नहीं लगाना है। इसका टेस्ट कुछ अलग आएगा, उसका टेस्ट, दोनों का अलग अलग मज़ा है खाने का। ऐसे ही इसको मीडियम टू लो फ्लेम पे सिर्फ प्याज मिला के ऐसे मिक्स मतलब तावे पे फैला देना है इसको और गैस को कम कर देना। इसको बनाते समय लगे आपको कि थोड़ा और तेल डालना है तो आप ऊपर से भी डाल दीजिए और दोनों तरफ अच्छे से मीडियम टू लो फ्लेम पे उलट पुलट के ऐसे ही सेक लेना है। एक एक करके ऐसे ही सारे हम तैयार कर लेंगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है। इसे बना के आप जल्दी से बच्चों के टिफ़िन में भी डाल सकती हैं। बहुत ही टेस्टी, हेल्दी और पौष्टिक पराठे बन के तैयार है। आप भी वीकेंड में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आज की रेसिपी कैसी बनी है फ्रेंड्स, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। प्लीज़ आप लोग का सपोर्ट चाहिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।